मोर मयारुक देश के रववया हो, जोहार, आज मन की बात के एक्ठन अउकडी के माध्यम ले, हमान एक सगरा जुर्यावत हन। ये 2022 के पहली मन की बात हवै। आज फेर हमन ऐसने चर्चा मनला आगु बढ़ाभो, जिन हमर देश और देश वासी मन के सकारात्मक प्रेरणा और सामुहिक पर्यास ले जुड़े हो थे। इक परिवर्तन जिन आप मन देखे हो हूँ, अब गरतंत्र दिवस समारोह 23 जन्वरी माने नेता जी सुभाष चंद्रबोस के जनम जयनती ले सुरू हो ही, और 30 जन्वरी तक माने गांधी जी के पुन्यतिथी तक चल ही। इंडिया गेट मा नेता जी के डिजिटल प्रतिमा घलो इस्थापित करेगे है। ये बात के जेन रकम ले देश सुवागत करे है। देश के हर कोना ले आनंद के जेन लहर उठे है, हर देश वासिह जेन रकम के भावना परगट करे है, ओला हम कभु भुला नहीं सकन। संगवारी हो, आजादी के अमरित महोत्सों मा देश ये पर्यास मन के माध्यमले अपन राश्च्रिय प्रतिक मनला दुबारा प्रतिष्ठित करत है। हम अन देखें कि इंडिया गेट के नजीक अमर जवान जोती और नजीके मा नेशनल वार मेमोरियल मा प्रज्वलित जोती मनला एक करेगे इस। ये भावुक मौका मा कतको देशवासी और शहीद परिवार के आखी मा आसू रहिस। नेशनल वार मेमोरियल मा आजादी के बादले शहीद होए देश के सब बो जामबाज मन के नाम अंकित करेगे है। मुला सेना के कुछ पूर्व जवानमन पाती लिख के कहे हैं कि शहीद मन के सुर्ता के आगु प्रज्वलित होवत अमर जवान जोती शहीद मन के अमरता के चिधारी है। सिर्तोनमा अमर जवान जोती कस हमर शहीद उनकर प्रेणा और योगदान घलो अमर है। मैं आप जम्मो ले कहूँ जब भी मौका मिले नेशनल वार मेमोरियल खचित जावाओ। अपन परवार और लैका मनला घलो खचित लिगाओ। इहां आप मनला एक अलके उर्जा और प् बीच देश म कईयों महत्वपून राष्ट्रिय पुरस्कार घलो देगीस। एक है प्रधान मंत्री राष्ट्रिय बाल पुरस्कार। ये पुरस्कार वो लैका मनला मिले हैं जनमन नानु कुमिर मा सहसीक और प्रेरणा दाई काम करे हैं। हम जम्मो मनला अपन घर मा ये ल देश के नाम उज्जर करे के उत्साह जगी। देश मा अभी पद्म सम्मान के घोशना घलो होए है। पद्म पुरस्कार जोंके वाला मा कईयों ऐसे नाव घलो हैं जिनकर बारे मा बहुते कम लोगन मन जान थे। ये हमर देश के अनसंग हीरो है। जेनमन साधारन सम्मानित करेगे है। बसंती देविह अपन जम्मो जिन्गी संगर्ष के बीच जिये है। कम उमिरमा उनकर गोसाईया के निधन होगे रहिस। अवो मन एक आश्रम मा रहे लगिस। इहां रहिके वो मन नदील बचाय खातिर संगर्ष करिन और परिया वरन खातिर असाधरन योगदान देईन। उनमन माई लोगिन मन के सशक्ती करन खातिर घलो बहुत काम करे हैं। इही रकम मनिपूर के ससत्तर बचर के लोरेंबं बीनो देवी कईयों दशकले मनिपूर के लीबा टेक्स्तायल आर्ट के संगरक्षन करत हैं। वो मनला घलो पद्म श्रीले सम्मान मध्यप्रदेश के अर्जुन सीहला बैगा आदिवासीन रित्यकलाला पहिचान दिलाएबर पदमसम्मान मिले है। पदमसम्मान जोके वाला एक अवव्यक्ती है, श्रीमान अमाई महालिंगा नाईं। ये मन एक किसान हैं, अव करनाटक के रहिया हैं। ये मनला कुछ लो इन खर पर्यास के बहुत बढ़का लाब छोटे किसान मनला हुआ थे। संदेशा भेश्थाओ, कईयों सुझाओ घलो देथाओ, इही कडिमा कुछू ऐसे हुए है जेन मोर खातिर अविस्मरणिय हैं। ये पोस्ट काड मां ये बात के दर्शन हो थे कि देश के भविश्चे खातिर हमर नवापिधी के सोच, कत का व्यापक औव बढ़का है। मैं मन की बात के शोता मन बर कुछ पोस्ट काड छाटे हाँ, जिला मैं आप मन संग साजा करना चाहा थाँ। जैसे असम के गुवहाटी ले ये रिध्यमा स्वर्गियारी के पोस्ट काड है। रिध्यमा सात्मी कक्षा के छात्रा है और वो मन लिखे है कि वो आजादी के सववा बचर मा एक ऐसे भारत देखना चाहा थे, जिन दुनिया के सबले स्वच देश हो, आतंक वादले पूरा मुक्त होए, शत प्रतीशत साक्षर देश मा समलित होए, शुन्य दुरघटना वाला देश होए और टिकाओ तकनीक ले खाद्य सुरक्षा मा सक्षम होए, रिध्यमा हमर बेटी मन जेन सोच थे, जेन सपना देश खातिर देख थे, वो पूरा होबे कर थे, जब सब वो मन के पर्यास जुर्याही, आप मन के युवा पिढ़ी ओला लक्ष बना के काम करी, ता आप भारतल जैसे बनाना चाहताओ, वैसने खचित बन ही, एक पोस्ट कार्ट मुला उत्तर प्रदेश के प्रयाग राज के नव्या वर्मा के घलो मिले है, नव्याहा लिखे हैं कि उन्खर सपना 2047 मा ऐसे भारत के है, जिहां सब वो मनला सम्मान पून जीवन मिले, जि जिहां किसान सम्रिद्ध हो, अव भ्रष्टाचार ना हो, नव्याह देश खातिर आपके सपना बहुते सराहनी हवै, ये दिशामा देश तेजीले आगू गलो बढ़ा थे, आप मन भ्रष्टाचार मुक्त भारत के बात करे हाओ, भ्रष्टाचार दीमककस देशला खोकला क एकर मुक्ति खातिर 2047 के अगुरा काबर, ये काम हम जम्मो देश्वासी मनला आज के युवा पिढिला जुर मिल के करना है, जल्दी ले जल्दी करना है, अव एकर खातिर बहुत जरूरी है कि हम अपन कर्तव्य मनला प्राथमिक्ता देवन, जिहां कर्तव्य निभाय के भ चे नईले मुहम्मद इब्राहीम के, इब्राहीम 2047 मा भारत ला रक्षा के खेत्र मा एक बढ़का शक्ति के रूप मा देखना चाहते, वो चाहते कि चंद्रमा मा भारत के अपन शोध पीठो और मंगल मा भारत मानव आबादी बसाय के काम शुरू करे, संगे संग इब्रा जिन देश करा आप मन जैसे नवजवान हो, उखर खातिर कुछु असंभव नहीं है, संगवारी हो, मोर आघू एक्ठन अउपाती है, मध्य प्रदेश के राय सेन मा, सरस्वती विद्या मंदिर मा, कक्षा दस के छात्रा भावना के, सबली पहली ता मैं भावना लग कहूं कि आप मन जेन रकम अपन पोष्ट काड ल, तिरंगा ले सजाय हो, वो मोला बहुते अच्छा लगिस। भावना हा, कांती कारी शिरिस कुमार के बारे मा लिखे है, संगवारी हो, मोला गोवा ले लौरेंशियो परिरा के पोष्ट काड घलो मिले है, ये मन कक्षा बार्वी के छात्रा है, इनकर पाती के बिशय है, स्वाधिन्ता के अनसंग हीरो मन, मैं एकर हिंदी भावार्थ आप मनला बतावत हो, ये मन लिखे हैं, भीका जी कामा भारती स्वतंत्रता संग्राम मा समलित रहे, सबले बहादुर माई लोगिन मा एक रहिन, वो मन बेटी मनला सशक करे खातिर, देश बिदेश मा बहुतक अभियान चलाईन, अनेको प्रदशनी लगाईन, निश्टित तौर मा भीका जी कामा स्वाधिन्ता आंदोलन के सबले जामबाज माई लोगिन मन मा एक रहिन, उन्नी सो साथ मा उन्मन जर्मनी मा तिरंगा फैराय रहिन, ये तिरंग उन्नी सो तीस मा जिनेवा मा होई रहिस, उन्कर अंतिम इच्छा रहिस कि भारत के आजादी के बाद उन्कर अस्थी भारत लाए जाए, वैसे तो उन्नी सो सैंतालीस मा आजादी के दूसरिच दिन उन्कर अस्थी भारत वापिस आ जाना रहिस, फिर ये काम नहीं हो पाई शायद परमात्मा के इच्छा हो ही कि ये काम मैं कराऊं और ये काम के सुभाग मुला घलो मिलिस। मुला भारत के मित्र देश क्रोवेशिया ले घलो 75 पोस्ट कार्ड मिले हैं। हमन शिक्षाला किताबी ज्यान तक सिमित नहीं रखे हन। भलुक उला जिन्गी के एक समग्र अनुभों के रूप मा देखे हन। हमर देश के महान विभूती मन के घलो शिक्षाले गहिर नता रहे है। पंडित मदन मोहन मालवीय जी हा जिहां बनारस्थ हिंदो विश्व विद्याले के स्थापना करीन। उहें महात्मा गांधी हा गुजरात विद्यापीट के निर्मान मा महती भूमिका निभाईन। गुजरात के आडद मा एक बहुते प्यारा इस्थान है। वल्लभ विद्यानगर। सरदार पटेल के आग्रह मा उन्खर दूजन सहयोगी भाई काका और भीखा भाई मन उहां युवा मन खातिर शिक्षा केंद्र के इस्थापना करीन। इही रकम पश्चिम बंगाल मा गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर्ह शांती निकितन के इस्थापना करीन। महाराजा गायकवाड घलो शिक्षा के प्रबल समर्थक मन मा एक रहिन। उन्वन कईयों शिक्षन संस्थान के निर्मान करवाईन और डॉक्टर अंबेटकर और शी अर्बिंदो समेत अनेक विभूती मनला उच्च शिक्षा खातिर प्रेरित करिन। अइसने महानुभाव मन के सूची मा एक नाव राजा महेंद्र प्रताप सिह जी के घलो है। मुला खुसी है कि शिक्षा के प्रकाशल जन जन तक पहुचाय के उही जीवन्त भावना भारत मा आज घलो इस्थापी थे। का आप मन जानताओ कि ये भावना के सबले सुदर बात का है। वो ये है कि सिक्षाल लेके ये जागरुकता समाज महर इस्तर उपर दिखा थे। तमिल नाडू के त्रिप्पूर जिला के उदुमल पेट ब्लाक मा रहे वाली तयम्मल जी के उधारन बहुते प्रिणदाई है। तयम्मल जी करा अपन कोनों भुईया नहीं है। कईयों बचर ले उनकर परवार नारियल पानी बेज के अपन गुजर बसर करा थे। आर्थिक इस्तिती भले अच्छा ना हो। फिर तयम्मल जी अपन नोनी बाबूला पढ़ाय मा कोनों कसर बाकी नहीं छोड़े रहें। शाला के इस्तिती ला सुधारे जाए। शाला अधो सरचना ला ठीक करे जाए। तयम्मल जी घलो वो मीटिंग मा रहिन। उनमन सब कुछ सुनिन। इही बैठक मा चर्चा ये काम खातिर पैसा के कमी उपर आके ठीक गेस। उखर बाद तयम्मल जी है जेन करिन उखर कलपना कोनों नहीं कर सके। जिन तयम्मल जी है नारियल पानी बेज के कुछ पूंजी जमा करे रहिन। वो मन एक लाख रुपिया स्कूल खातिर दान कर देन। सिर्टोन मा ऐसे करे खातिर बहुते बढ़ का मन चाही सेवा भाव चाही। तयम्मल जी के कहना है अभी जेन इसकूल है ओमें आठवी कक्षा तक पढ़ाई हो थे। अओ जब शाला के अधोंसर रचना सुधर जाही तो उहां हायर सेकेंडरी तक के पढ़ाई होई लगी। हमर देश मा शिक्षा लग लेके ये उही भावना है जे खर मैं चर्चा करत रहे हूँ। मुला IIT-BHU के एक पूर्व विद्यार्थी के इही रकम के दान के बारे मा घलो पता चले है। BHU के पूर्व छात्र जय चौध्री जी IIT-BHU फाउंडेशन ला एक मिलियन डालर माने करीबन साढ़े साथ करोड रूपिया दान करे हैं। संगवारी हो हमर देश मा आने आने क्षेत्र ले जुड़े बहुत तक लोगनमन हैं जेनमन दूसर के सहायता करके समाज के प्रती अपन जिम्मेदारी के निर्वाह करते। मुला बहुते खुसी है कि ये रकम के पर्यास उच्च शिक्षा के क्षेत्र मा खास कर हमर आने आने आयाइटी मा सरलक देखेला मिलत है। केंद्रिय विश्व विद्यालाय मन मा घलो इही रकम के प्रेरक उधारन के कमी नहीं है। समुदाईग भागिदारी और स्वामित के भावनाला आगु बढ़ावत है। अपन स्कूल कालेज ले सरलक जुड़े रहना अपन क्षमता नूसार कुछू न कुछू योगदान देना ये एक ऐसे बात है। जिखर संतोश और आनंद अन्वाव लेके ही पता चल थे। मुर्मयारुक देश के रवईया हो परकृति ले प्रेम और हर जीव खातिर करुणा ये हमर संस्कृती है। और सहज सुभाव घलो है। हमर इही संस्कार के जलक अभी हाले मा तब दिखिस जब मध्य प्रदेश के पेच टाइगर रिजरो मा एक बागिन हा। दुनिया ला अलविदा करिस। ये बागिन ला लोगनमन कॉलर वाले बागिन कहत रहिन। वन विभाग हा एला टी पंद्रा नाव दे रहिन। ये बागिन के मृत्यु हा लोगनमन ला अत का भाव कर देश जैसे उनकर कोनो अपन दुनिया छोड़ गी है। लोगनमन हा विधी बिधान ले उकर अंतिम संस्कार करिन। उला पूरा सम्मान और मया संग बिदा करिन। आप मन घलो ये फोटू सोशल मीडिया मा खचित देखे हो हू। जब मोद दुनिया मा परकृति और जीव खातिर हम भारतिय मन के ये मया के खुबे सरहना होई। कालर वाले बागिन हा अपन जीवन काल मा उन्तीस शावक मनला जनम देश और पचीसला पाल पोस के बड़ा घलो करिश। हमर टी पंद्रा के ये जिनगीला घलो मनायन और जब वोह दुनिया छोडिस ता ओला भावुग बिदाई घलो देन। इही ता भारत के लोगन के खुबी है। हम हर चेतन जीवले प्रेम के संबंध बना ले थन। अईसने एक दिश्य हमनल ये पईत गरतंत्र दिवस के परेड मा घलो देखेला मिलिस। ये परेड मा राष्टपती अंग रक्षक के चार्जर घोडा विराठ अपन आखरी परेड मा हिस्सा लेइस। घोडा विराठ दू हजार तीन मा राष्टपती भवन आय रहीस और हर बारी गरतंत्र दिवस मा कमांडेंट चार्जर के रूप मा परेड के नेत्रित्व करत रहीस। जब कोनो विदेशी राष्टा ध्यक्ष के राष्टपती भवन मा सुवागत होवत रहीस। तक घलो वो अपन ये भूमिका निभावत रहीस। ये बच्छर आर्मी दिवस मा घोडा विराठ ल सेना प्रमुक द्वारा C.O.A.S. कमंडेशन कार्ड घलो देगीस। विराठ के विराठ सेवाला दिखत उखर सेवा निर्वित्ती के बाद उत्केज भवे रूप मा उला बिदाई देगीस। मुरमयारूक देश के रवईया हो जब एक निष्ठ पर्यास हो थे एक नियत ले काम हो थे ता उखर परिणाम घलो मिल थे। एक सुन्दर उधारन आगू आये है असम ले। असम के नाव लेते बराबर उहां के चाय बगान और बहुतक राष्ट्री उद्ध्यान के सुर्ता आ थे। संगे एक सिंग वाला गैंडा माने वन हार्न राइनो के फोटो घलो हमर मन मा उभर थे। आप जम्मो मन जान्थाओ कि एक सिंग वाला गैंडा हमेशा ले असमिया संस्कृती के हिस्सा रहे है। भारत रत्न भूपेन हजारिका के ये गीत हरे कान म गुंजत हो ही। संगवारी हो ये गीत के जन अरत है वो बहुते सुसंगत है। ये गीत मा कहे गेहे काजी रंगा के हरा भरा परिवेश हाथी आउ बाग के निवास एक सिंग वाला गैंडाला प्रित्वी देखे। पक्षी मन के मधुर कल्राव सुनैं, असम के विश्व प्रसिद्ध हत करगा मा बुनाय मुंगा और एरी के पोशाक मा घलो गैंडा के आकृती दिखाई दे थे। असम के संस्कृती मा जिन गैंडा के अत्का बढ़का महिमा हैं, उला घलो संकट के सामना करना पड़त रहिस। बचर 2013 मा 37 और 2014 मा 32 गैंडा मनला तसकर मन मार डारिन। ये चुनवती ले निपटे खातिर पाचु साथ बचर मा असम सरकार के विशेश पर्यास ले गैंडा के शिकार के विरुद्ध एक बहुते बढ़का अभियान चलाएगे। पाचु 22 सितंबर के विश्व गैंडा दिवस के बहुका मा तसकर मनले जप्त करेगे 2400 जादा सिंगला जला देगे रहिस। ये तसकर मनले एक कड़ा संदेशा रहिस। अईसने पर्यास के नतीजा है कि अब असम मा गैंडा के शिकार मा सरलक कमी आवत है। जिहां 2013 मा 37 गैंडा मारे गे रहिस। वहें 2020 मा दू और 2021 मा खाली एक गैंडा के सिकार के मामला आगु आईस। मैं गैंडा मनला बचाये खातिर असम के लोगन मन के संकलप के सराहना करत हूँ। संगवारी हो भारती ये संस्कृति के विभिद रंग और आध्यात्मिक शक्ति हैं। दुनिया भर के लोगन मनला अपन कोती खींचे है। अगर मैं आप मनले कहाँ कि भारती ये संस्कृति अमेरिका, कनाडा, तुबई, सिंगापूर, पस्चिम योरोप और जापान मा बहुते लोकप्रिय हैं। तो ये बात आप मनला बहुते सामाने लगी। आप मनला कोनो हैरानी नहीं होई। फिर अगर ये कहाँ कि भारती ये संस्कृति के लेटिन अमेरिका और दक्षिन अमेरिका मा घलो बढ़ आकर्शन हैं। तो आप मन एक घाँ जरूर सोच मा पढ़ जाहू। मेकसिको मा खादी ला बढ़ावा दे के बात हो या फिर ब्राजील मा भारती ये परमपरा ला लोकप्रिय बनाये के पर्यास। मन की बात मा हम ये विशय उपर पहली चर्चा कर चुके हन। आज मैं आप मनल अरजन टीना मा भारती ये संस्कृती के ध्वजा के बारे मा बता हूँ। अरजन टीना मा हमर संस्कृती ला बहुते पसंद किये जाते। 2018 मां मैं अर्जन्टीना के अपन जातरा के दवरान योग के कारिक्रम मां योगा फोर पीस मां हिस्सा लिये रहूं। इहां अर्जन्टीना मां एक संस्था है हस्तिनापुरर फाउन्डेशन आप मनला सुनके आश्चर हो थे नaimer हांं कहां अर्जन्टीना आऊ उहां घलो हस्त एकर इस्थापना 40 बचर पाचु एक मैडम प्रोफेसर एडा एलब्रेक्ट मन करे रहिन। भगवत गीता और उपनिशत के बारे मां गहिर ले जानिन। आज हस्तिनापुर फाउंडेशन के 40,000 ले जादा सदस हैं और अर्जंटीना और आने लेटिन अमेरिकी देशमन मां उन्खर करीबन 30 शाखा है। हस्तिनापुर फाउंडेशन हां स्पेनिश भाशा मां सव ले जादा वैदिक और दाशनी ग्रंत घलो प्रकाशित करे हैं। इनकर आश्रम घलो बहुते मनमुहक है। आश्रम मां बाराठन मंदीर के निर्मान कराएगी है। जे में अनेग देवी देवता के मूर्ती है। ये सब के केंद्र मां एक ऐसे मंदीर घलो है जेन अद्वैत वादी ध्यान खातिर बनाएगे है। संगवारी हो ऐसने सैकणों उधारन ये बता थे हमर संस्कृती हमरे खातिर नई भलुग जम्मो दुनिया खातिर एक अनमोल धरोहर है। दुनिया भर के लोगन इला जानना चाहतें समझना चाहतें जीना चाहतें। हमनल घलो पूरा जिम्मेदारी संग अपन सांस्कृतिक विरासतल खुद अपन जीवन के हिस्सा बनावत जम्मो लोगन तक पहुचाय के पर्यास करना चाही। मुरमयारुक देश के रवया हो। मैं अब आप मनले और खास करके अपन युवन मनले एक्ठन प्रश्ण करना चाहतें। अब सोचाओ आप मन एक घाओ मा कत का पुषप कर सका थो। मैं जेन आप मनले बताये वाला हाओ वो निशित रूप ले आप मनले आश्यरे ले भर देही। मनिपुर मा 24 बच्छर के युवा थोना ओजम निरन जॉय सी हां एक मिनट मा एक सो नौ पुषप के किर्तिमान बनाये हैं। तो हूँ और फिजिकल फिटनेस ले अपन जिनगी के हिस्सा बना हूँ। संगवारी हो आज मैं आप मन संक लद्दाख के एक ठन ऐसे जानकारी साज़ा करना चाहा थाँ। जे खरबारे मा जान के आप मनल जरूर गरब हो ही। लद्दाखल जल्दिच एक शानदार ओपन सिंथेटिक ट्रेप और एस्टो टर्फ फुटबॉल स्टेडियम के उपहार मिलाया है। ये स्टेडियम दस हजार फिटले जादा के उचाई में बना थे और एकर निर्मान जल्दिच पूरा होने वाला है। लद्दाख के ये सबले बढ़का खुला स्टेडियम हो ही जिहां तीस हजार दर्शक एक संग बैट सकी। लद्दाख के ये आधुनिक फुटबॉल स्टेडियम मा आठ लेन वाला एक सिंथेटिक ट्रेक घलो हो ही। एकर अत्रिक्त इहां एक हजार बिस्तर वाला एक होस्टल के सुविधा घलो हो ही। आप मनल ये जान के अच्छा लगी कि ये स्टेडियम ला फुटबाल के सबले बढ़का संस्था फीफाह घलो परमानित करे है। जब कभू खेल के ऐसे कोनों बढ़का अधों सरचना तियार हो थे ता ये देश के युवा मन खातिर एक सुंदर मौका ले के आ थे। अनेक अवसर पैदा हो थे। स्टेडियम के लाभ लद्दाख के हमर अनेको युवा मनल खालो हो ही। मुर्मयारुक देश के रवईया हो। मन की बात मा ये पैद खालो हमन अनेक बिसे उपर बात करें। एक बिसे अउ है जिन ये बखत सब के मन में है और वो है कोरोना के। कोरोना के नवा लहर संग भारत बहुते सफलता के संग लड़ थे। ये घलो गरब के बात है कि अब तक करीबन साथे चार करोड लई का मन कोरोना टीका के खुराक ले ले हैं। एकर मतलब ये हो इस कि पंदरा ले अठारा बचर के आयू वर्ग के लगभग साथ प्रतिशत युवा मन तीन ले चार हफता मा टीका लगवा लिये हैं। एकर ले ना सिर्फ हमर युवा मन के रक्षा हुई भलुक उनकर पढ़ाई जारी रखे मा घलो सहायता मिली। एक अउ अच्छा बात ये घलो है कि बीज दीन के भितरी एक करोण लोगन मन प्रिकॉशन डोस घलो ले ले हैं। अपन देश के टीका उपर देशवासी मन के ये भरोसा हमर बहुते बढ़ का ताकत है। अब तो कोरोना संक्रमन के केस घलो कम होना शुरू हो गे हैं। ये बहुते सकारात्मक संकेत है। लोगन मन सुरक्षित रहें, देश के आर्थिक गतिविधी के रफ्तार बने रहें, हर देशवासी के इही कामना है। अव आप मन तो जानते हाओ कि मन की बात मा कुछ बात मैं कहे बिना नहीं रह सकाओ। जैसे स्वच्छता अभियानला हमनल भुलाना नहीं है। सिंगल योज प्लास्टिक के विरुद्ध अभियानमा हमनल अव तेजी लाना जरूरी है। वोकल फॉर लोकल के मंतर ये हमर जिम्मेवारी है। हमनला आत्म निर्भर भारत अभियान खातीर जी जान ले जुटे रहना है। हम जम्मो मन के पर्यास ले, देश विकास के नवा फुलिंग उपर पहुची, इहीं कामना संग मैं आप मनले विदा लेवत हूँ। गाडा गाडा धन्यवाद।